राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सनाएंगे एक बहुती मासुम और भोले भगत की कहनी अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक करें, सबिस्क्राइब करें और शेयर करें एक गाउं था, उसमें एक भोला नाम का लड़का रहता था, वह बेचारा अनात था, उसके माता पिता का बच्पन में ही स्वर्गबास हो गया था वह गाउं के लोगों की गाएं चरा कर लाता और उससे जो बेहनता ना मिलता, उसी से उसका गुजारा होता था बोला बहुत ही सीधा साधा और मासूम था, एक दिन वह जंगल में रास्ता भटक गया और उसे रास्ता नहीं मिला और रात होने वाली थी, इसलिए वह एक पेड के नीचे सो गया सुबह जब हुई तो उठा तो उसने देखा कि वहीं जंगल में एक तपश्वी का आस्रम था सुबह सुबह उठकर भोला, उसी तपश्वी के आस्रम के दर्वाजे पर जाकर बैठ गया जब तपश्वी जी सुबह उठकर नदी में इसनान करने के लिए निकले तो अपने द्वार पर भोला को देखकर उन्होंने पूछा कि तुम कौन हो और यहां कैसे आ गए तब भोला ने कहा, मुनीवर मैं रास्ता भटक गया हूँ, मेरा कोई नहीं है, मुझे अपनी सरन में ले ली जिये भोला की यह बाते सुनकर तपश्वी का मन पसीज गया और उसे भोला पर दया आ गई तपश्वी ने उसे अपने आस्रम में सरन दे दी और भोला से कहा कि जब तक तुम चाहो यहां रह सकते हो और तपश्वी इस नान करने पास की नदी में चले गए भोला बहुत खुस था और वे आस्रम में रहने लगा दीरे दीरे उसने आस्रम की सेवा करने का सारा कारिय भार संभाल लिया वे अपनी निश्चल सेवा भाव से तपश्वी का विश्वास पात्र बन गया एक दिन तपश्वी को कहीं संत सर्मागम में जाना था तपस्वी ने भोला को अपने पास बुलाया और उससे कहा कि देखो भोला मैं अपने ठाकुर जी का पूजन नित्य प्रती करता हूँ अब उनकी पूजा मैं जा रहा हूँ समागम में तो उनकी पूजा कौन करेगा आस्रम में उन्हें इस योग्य कोई और सिश्य नहीं दिखाई दे रहा इसलिए मैंने बहुत विचार करके तुमें ही इसके लिए चुना है मेरे जाने के बाद तुम ठाकुर जी की पूजा पाट तो करी लोगे और उन्होंने भोला को ठाकुर जी की पूजा पाट का सारा काम समझा दिया उन्होंने भोला को सब परकार से पूजन की विधी समझाई और तपश्वी जी संत समागम में चले गए अगले दिन भोला प्राते काल उठा और सनान आदी से निविर्थ होकर चलाठा कुर्जी की पूजा कर ले पूजन कक्ष में आज तक तपश्वी के अतिरिक कोई और कभी नहीं गया था पर भोला को तो अब ये सोबाग्य मिल गया था जैसे ही भोला ने पट खोले तो देखा सामने एक छे फुट की पीतल की बनी हुई भगवान विश्नु की प्रतीमा रखी थी अब भोला की पूजा शुरू हो गई भोला ने उस्पीतल की प्रतीमा को अपने कांदे पर उठाया और ले गया नदी में नदी में घिस घिस का रिस्नान कराया और वापस लाकर भगवान की मूर्ती उसे इस्थान पर विराजित कर दे पर वस्तर कहां से लाएं यह सोचकर भोला ने अपना गमचा मूर्ती पर लपेट दिया सारी पूजा करने के बाद अब भोग लगाना था भोला ने अपने हिसाब से भोजन पकाया और ठाकुर जी के सामने रख दिया भोला तो बहुती मासूम था बेचारा बहुती भोला भाला था उसने तो जितना वे खुद खाता था उसी के अनुसार उसने ठाकुर जी के लिए भी भोजन बनाया उसने भोजन में आठ रोटियां ठाकुर जी के लिए बनाई साग बनाया और खीर बनाई थी आप ठाकुर जी से हाथ जोड कर भोला कहने लगा कि ठाकुर जी भोजन कर लो ठाकुर जी तो मौन थे भोला ने कम से कम 10-15 बार बिंती की ठाकुर जी भोजन कर लो ठाकुर जी भो बोजन करने चले, वे तो मूर्ती थी, इसलिए भोला को तपश्मी की बात याद आई, कि मेरे ठाकुर जी भूके ना रहने पाएं, ये ध्यान रखना और अच्छे से भोग लगाना उन्हें, अब भोला और परेशान हो गया, मना मना कर वे ठाकुर जी को ठक गया, पर ठाकु भोला को याद आया, कभी कभी गाएं चराते समय, भोला को ऐसे ही परेशान करती थी गाए, कभी घास चरते चरते इधर उदर भाग जाती, तो भोला जो है, अपनी बुद्धी से काम लेता और डंडास मार मार कर सारी गायों को इखटा कर लेता, अब भोला के ज्ञान चक् खुल गए पास में ही धान कूटने का मूसल रखा था भोला राम जी तो ठैरे भोले भोला कती उन्होंने मूसल को अपने हाथ में उठा लिया और ठाकुर जी के सामने मूसल पटकते हुए बोले देखो ठाकुर जी मेरे हाथ में मूसल है मेरे गुरू जी कहकर गए हैं कि ठाक तो मैं जूटा हो जाऊंगा अगर आपने भोजन नहीं किया तो क्यूंकि मैंने अपने गुरु देव को वचन दिया है और अगर आप भूके रहेंगे तो मेरे वचन का तो कोई मानी नहीं रहेगा अब मैं आपसे बहुत मिननते कर चुका हुँ बहुत मना लिया मैंने तुमसे आखरी बार हाथ जोड़कर कहता हूँ भोजन ठंडा हो रहा है आकर चुप चाप भोजन कर लो पर ये तो असंभव था असंभव कैसे हो जाता कैसे भगवान आकर भोले का भोग लगा जाते पर भोला तो जिद पर अड़ा था क्योंकि गुरुदेव जी जो कहकर गए थे कि मेरे ठाकुर जी भूके ना रहें तो फिर तो भोले को भोग भगवान को खाना ही पड़ेगा भोले के सामने बड़ा धरम संकट था अगर भोजन नहीं कराता तो एक तो गुरुदेव के समक्ष जूटा बन जाएगा वहीं दूसरी तरफ भगवान भी भूके रह जाएंगे पर ठाकुर जी है कि मानी नहीं रहे थे सब परकार से धमका चुका था वह अब तक भगवान ठाकुर जी को पर अब भोले कि खोपड़ी जो सटक रहे उसने एक आखरी अवसर फिर दिया और का ठाकुर जी देखो मुझे मजबूर मत करो चुपचा भोजन करलो वरना जैसे मेरी गायों को सही रास्ते पर मैं लाना जानता हूँ जैसे मैं तुम को भी सही रास्ते पर ले आउंगा अब बहुत हो चुका है चुपचा आकर भोजन करलो लेकिन जब भगवान दमकाने के बाद भी नहीं माने तो भोले ने भगवान को दिया गुमा कर एक मुसल खन की आवाज काफी देर तक आती रही वहां बैकुंट में सेस सैया पर भगवान के दाइने हाथ में चोट पड़ी तो भगवान के मुसे आ निकली जिसे सुनकर स्री चर्णों में बैटी हुई माता लक्ष्मी ने कहा क्या हुआ स्वामी आपके सिरी मुख से करुन करुंदन की आवाज सुनाई पड़ी भगवान बोले हाँ प्रिये आज एक भगत मेरी पिटाई कर रहा है देखो वहां माता लक्ष्मी ने देखा तो भोला लगा भगवान को गुमा गुमा के मुसल मारने में लगा हुआ था तम्मा लक्ष्मी ने कहा स्वामी आप उसके विश्वास और हट को तो देखिये उसके निश्चल भावों को तो देखिए आज उसको आपको दर्सन देने जाना पड़ेगा नात भगवान ने कहा हे प्रिये मैं जाऊंगा क्योंकि मुझे खिलाए बिना तो भोला खाना खाएगा ही नहीं और इतना कहते ही भगवान बैकूंट से अंतर ध्यान हो गए यहां भोला मूसल मारते जाता मारते जाता और कहते जाता खाते हो या नहीं कहते हुए मूसल चलाते चलाते भोला थक गया थक कर वे गिरने को ही हुआ था तब ही भगवान ने उसे थाम लिया भगवान के इस पर्स मात्र से ही भोला की सारी थकान दूर हो गई उसने देखा ठाकुर जी आ चुके हैं तब जाकर भोला के प्रानों में प्रान आए भोला ने अपने चतुराई पर मुस्कुराते हुए भोला क्यों ठाकुर जी पहले ही आ जाते तो इतनी मरमत क्यों होती चलो कोई बात नहीं दो रोटी जादा खा लेना जल्दी ठीक हो जाओगे ठाकुर जी ठाली के सामने बैठ गए और भोला से कहा कि अब तुम भी बैठो भोला हम साथ साथ खाना खाते हैं आओ बैठो भोला ने कहा नहीं भगवन पहले तुम खालो मैं फिर खाओँगा बाद में नहीं तो गुरु दे मुझे फटकार लगा देंगे ठाकुर जी बोले अरे हम नहीं बताएंगे गुरु जी को आजाओ ना नहीं तो मैं चला जाओँगा भोला ने कहा आरे नहीं नहीं ठाकुर जी बड़ी मुश्किल से तो माने हो ठीक है मैं तुमारे साथ भोजन खाता हूँ अपनी ठाली ले आओं ठाकुर जी बोले भोला इसी में खाएंगे हम दोनों तुम मुझे खिलाओ मैं तुमें खिलाओंगा लो पहला निवाला तुम खाओ भोला की तो आखे भराई और भगवान भी रो पड़े दोनों ने एक दूसरे को भोजन कराया तब भगवान भोले भोला अब मैं जाओं भोलाने का हाँ ठीक है ठाकुर जी आप चले जाओ अगर गुरुदेव कल भी नहीं लोटे तो पूजा के समय आप आ जाना मुझे इ भोला हम समय पर आ जाएंगे भोला कहने लगा देख लो याद रखना समय पर आ जाना न वरना मुझे वह ही पड़ा हुआ है भगवान मुझे और अंतर ध्यान हो गए भगवान कहने लगे तुमने इतना स्वादिष्ट भोजन हमें खिलाया है हमें तो आना ही पड़ेगा हम ऐसे भोजन तो तुमारे गुरुदेव ने भी नहीं हमें कराया हम तुमें कुछ उपाहर दे तो इंकार तो नहीं करोगे भोलाने कहा मुझे कुछ नहीं चाहिए ब इस परकार प्रैती दिन ऐसे ही भोला ठाकुर जी की सेवा करने लगा आज तपश्वी जो आसरम में लोट आये थे इस नान करके सीधे पूजा कक्ष में चले गए और भोला को आवाज दी कि भोला ठाकुर जी को भोग लेकर आओ भोला ने गुरुदेव की आज्या पाकर तुरंत भोग लेकर आया भोग देखकर तपश्वी की आँखे फटी की फटी रह गई इतना सारा भोजन किसके लिए लाए हो तुम भोलाने का ठाकुर जी के लिए लाए हैं गुरुदेव तपश्वी ने का भोला तु पागल हो गया है क्या तुझे भोला था ना तामबे की कटोरी में लाना था जिसमें रोज मैं भोग लगाता हूँ भोलाने का अरे वा गुरुदेव जी पर जब से आपने मुझे पूजा का भार सौपा है तब से तो ठाकुर जी इतना ही भोग खाते हैं अब गुरुदेव चड़ गए और गुसा भी उन्हें आ गया और वे भोला को डाटते हुए बोले अच्छा अब तु मुझे कि दिखा कि ये मूर्ती कैसे इतना भोजन करती है मैं भी तो देखता हूं ठाकुर जी तेरा इतना सारा भोजन कैसे ग्रेहन करते हैं भोलाने का गुरुदेव आप से प्रातना है आप इस कक्ष से बाहर किसी कौने से देखिए ठाकुर जी कैसे भोजन करते हैं गुरुदे जोहीं का आओ ठाकुर जी भोजन त्यार है तोहीं ठाकुर जी आ गए और भोजन करने लगे पर तपश्वी को तो केवल इतना ही दीका कि भोजन थाली से धीरे धीरे कम होता जा रहा था और तब तपश्वी को आभास हो गया और उन्होंने जोर से चिलाया भोला मुझे भी दरसन करा दोना अपने आश्रिय दाता की करुन पुकार से भोला वैतित हो गया और ठाकुर जी से हाथ जोड़कर विंती की कि उसी पल तपश्वी को भी साक्षात दरसन दे भोला की बात भगवान कैसे टाल सकते थे उन्होंने उसी पल तपश्वी को भी साक्षात दरसन कर दोस्तों इस कहानी से हमें यही सिक्षा मिलती है भगवान सिर्फ भाव के भूके हैं आपकी धन संपत्ति या छपन भोगों के नहीं और ऐसा नहीं कि मुसल मारने से उपर गठ हो जाते हैं जब निश्चल भाव से उन्हें पुकारा जाए तब वो जरूर आते हैं तपस्वी तप में लीन जरूर थे पर उनके भावों में वह भावना नहीं थी जो मंद बुद्धी भोले भाले भोला में थी जो प्रभू को नजर आई सहस्त्रो जपी तपी सादू सन्यासी परमेश्वर के तप में हजारों वर्स लीन रहते हैं ब्रह्म की तपस्प्राप्ति के लि अभी तो कहा गया है भगवान तो भावना के भूके हैं दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक करें सबिस्क्राइब करें और शेयर करें राधे राधे